मित्रों नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव। मित्रों, कई महत्वपूर्ण विषयों पर आज आपसे हम बात करेंगे। हम बात करेंगे बीजेपी की एक बहुत बड़ी गलती से, और एक क्या बल्कि दो गलतियाँ कहेंगे। और चुनाव के वक्त इस तरह की गलतियाँ नहीं करनी चाहिए, लेकिन इस तरह की गलती बीजेपी ने की है। और क्या वो गलती है, उसकी पहली उम्मीदवारों की लिस्ट में उसकी यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा मित्रों, हम दूसरे नंबर पर बात करेंगे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन की, जिन्होंने एक बहुत ही ज़बरदस्त फैसला लिया है और फ्रांस के अंदर से जो जिहादी हैं उनको चुन चुन करके निकाला जा रहा है। और आपको यकीन नहीं होगा कि ये जो संख्या है ये तेईस हजार तक है, तेईस हजार तक। इसके अलावा हम बात करेंगे इस खबर की, ये एक मौलाना मौलाना है साजिद रशीदी, और इन्होंने सऊदी अरब के सुल्तान मोहम्मद बिन सलमान को बहुत भद्दी भद्दी गालियाँ दी हैं। ऐसे शब्द कहे हैं जो कोई मुसलमान कभी सुनना बर्दाश्त नहीं कर सकता। और इन्होंने जो कुछ भी कहा है, मैं इनसे इतना कहना चाहूंगा कि कभी सऊदी अरब हज करने मत जाना, वरना मोहम्मद बिन सलमान पकड़ के तुमको जो है जेल में बंद कर देगा और वहां कोई सुनवाई भी नहीं होती है। तो सभी विषयों पर बात करेंगे, पर पहले आपको दिखाते हैं जरा, आपसे एक छोटी सी अपील है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक अनुरोध है कि ये हमारा बारकोड है, आप हमारा वीडियो देखते हैं, आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो आप जरूर हमारा सपोर्ट भी कीजिए। एक ये नंबर है eight three seven six eight six two five eight five, इस पर गूगल पे भी है, फोन पे भी है, पेटीएम भी है। आप चाहें तो इस पर भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। इस पर व्हाट्सअप भी है, आप चाहें तो अपनी रसीद या रिसिप्ट इस पर आप व्हाट्सअप भी हमें कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमसे कैसे जुड़ेंगे, देखिए ये मेरा ट्विटर का पेज है, ये मेरा फेसबुक का पेज है, ये मेरा व्हाट्सअप चैनल है और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप इन सभी के लिंक्स नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप इन सभी लिंक्स पर जाकर के हमसे जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे लेख, मेरे वीडियो आपको मिलते रहे।
और बीजेपी ने कौन सी बड़ी गलती की है, इससे पहले जरा मैं आपको यह दिखाता हूं कि आखिर इस समय सबसे बड़ी जो समाचार है लोकसभा चुनाव का वो क्या है। लोकसभा की एक तिहाई से ज्यादा एक सौ पंचानवे सीटों पर बीजेपी ने अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। 2019 में बीजेपी इन एक सौ पंचानवे सीटों में से एक सौ, एक सौ पचपन सीटों पर जीत गई थी, और अगर अब उसको अपना लक्ष्य प्राप्त करना है 400 का, तो सभी पर जीत दर्ज करनी पड़ेगी। ओबीसी, एससी, एसटी वर्ग की उम्मीदवारों को 102 टिकट दिए गए हैं। हालांकि जाति की बात करना मैं उचित नहीं समझता, लेकिन सवाल जाति पर होगा। जो अदर लोग हैं वो जाति पर सवाल पूछते हैं, इसलिए उनको जवाब देना जरूरी है। एक सौ पंचानवे में से 28 जो है वो महिला प्रत्याशी हैं। चार पूर्व मुख्यमंत्रियों को टिकट दिया गया है, लेकिन दो पूर्व मुख्यमंत्री ऐसे हैं, शिवराज सिंह चौहान और विप्लव देव, जिनको अभी हाल में मुख्यमंत्री पद से हटाया गया था पहले, इसीलिए इनको, अ, हमने बताया है कि इनको भी टिकट दे दिया गया है, यानी इनको दिल्ली बुलाया जा रहा है। सैंतालीस प्रत्याशी ऐसे हैं बीजेपी की लिस्ट में जिनकी जो उम्र है वो 50 साल से भी कम है।
बृजभूषण शरण सिंह, वरुण गांधी, मेनका गांधी और साध्वी प्रज्ञा ठाकुर, इनकी सीट पर अभी फैसला नहीं हुआ है। अगर हम बात करते हैं बृजभूषण शरण सिंह की, तो जो जाटों वाला मामला है, आप जानते हैं, जो जाट पहलवान थे कुछ, उन्होंने जो विरोध किया। वरुण गांधी लगातार बीजेपी के खिलाफ बयान दे रहे हैं। मेनका गांधी उनकी मां है, हो सकता है उनको भी खामियाजा भुगतना पड़े। साध्वी प्रज्ञा ठाकुर को इसलिए नहीं दिया गया है क्योंकि उन्होंने नाथूराम गोडसे पर बयान दिया था। क्या बयान था, आगे चर्चा करेंगे। और अगर देखें तो यूपी सबसे बड़ा जो चुनावी गढ़ है, वहां पे 80 सीटें हैं, वहां पे इक्यावन सीटों पर जो है टिकट दे दिया गया है। इसके अलावा 44 अगर देखें तो यूपी में 44 सांसद ऐसे हैं जो कि मौजूदा सांसद हैं और उनको टिकट मिल गया है, जबकि सात नए चेहरों पर दांव लगाया गया है। दिल्ली में सात में से पांच सीटों पर टिकट घोषित कर दिए गए हैं, इनमें से चार जो है वो नए चेहरे हैं। दिल्ली में चार सांसदों के टिकट काट दिए गए हैं, यानी कि चार नए चेहरे हैं। काशी से प्रधानमंत्री मोदी, गांधीनगर से अमित शाह, लखनऊ से राजनाथ सिंह और कोटा से ओम बिरला। अब काशी से मोदी तो तीसरी बार चुनाव लड़ने जा रहे हैं, कोटा से ओम बिरला का टिकट दोहराया गया है, लखनऊ से राजनाथ भी लड़ चुके हैं, तो ये बढ़िया है इनके लिए। अब यही मैंने आपसे कहा था, इसमें अगर महिलाओं की बात करें तो ये हेमा मालिनी को टिकट मिला है मथुरा से, स्मृति ईरानी अमेठी से टिकट मिला है और बांसुरी स्वराज जो कि सुषमा स्वराज की बेटी हैं, उनको भी टिकट जो है वो मिल गया है। और अगर हम देखें तो बीजेपी ने अपने 34 मंत्रियों को मैदान में उतार दिया है। छत्तीसगढ़ की सभी 11 सीटों पर बीजेपी ने अपने नाम घोषित कर दिए हैं। ममता बनर्जी का जो गढ़ है पश्चिम बंगाल, वहां पे 20 सीटों पर बीजेपी ने अपने नाम घोषित कर दिए हैं। और इनमें एक चेहरा जो मैं कहूं अगर तो शुभेंदु अधिकारी, ये शुभेंदु अधिकारी के भाई हैं, कांति से इनको टिकट मिला है। निशित प्रमाणिक बहुत मुखर आलोचक है ममता बनर्जी को, उनको टिकट मिला है। लॉकेट चटर्जी आपने कई बार देखा होगा, इनको अक्सर प्रवक्ताओं की लिस्ट में शामिल रहती है, इनको टिकट मिला है। शांतनु ठाकुर को टिकट मिला है, बनगांव से आते हैं। तो ये अब सब मिलाकर ये है कि सीएए भी लागू होगा तभी वहां पे टिकट इस बार वोट मिल पाएगा, वरना दिक्कत होगी वहां बीजेपी को बहुत बड़े पश्चिम बंगाल में। शिवराज सिंह चौहान को जो है वो विदिशा से टिकट दिया गया है और पहले सुषमा स्वराज की सीट थी विदिशा, यानी कि दिल्ली बुलाया जा रहा है शिवराज सिंह चौहान को और उनको बड़ा कद या बड़ा पद देने की आ, कोशिश की जा सकती है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के अंदर पांच सांसदों के टिकट जो है वो काट दिए गए हैं। राजस्थान में 25 में से 15 सीटों पर नाम घोषित हो चुके हैं, टिकट घोषित हो चुके हैं और चार सांसदों के यहाँ पे टिकट कटे हैं। और अब <clears throat> मैं आपको बताता हूं कि सबसे बड़ी गलती जो मैं बात कर रहा था आपसे मित्रों, दिल्ली के अंदर आप जानते हैं रमेश बिधूड़ी दक्षिण पश्चिम से चुनाव लड़ते थे और दिल्ली की जो सीट है वहां से अब अगर देखा जाए तो रमेश बिधूड़ी को हटा दिया गया है, उनकी जगह पर रामवीर बिधूड़ी को चुनाव लड़ाया जा रहा है। लेकिन यहां पे मेरा ये सवाल है कि हटाया क्यों गया है? दरअसल दानिश अली लोकसभा के अंदर जो कि प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे, जो कि रमेश बिधूड़ी के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे। और जब उनके ऊपर पलटवार करके अभद्र भाषा का इस्तेमाल रमेश बिधूड़ी ने भी किया तो आप देखिए कि बहुजन समाज पार्टी ने भी दिनेश दानिश अली को निकाल दिया है। उनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। लेकिन एक अच्छे खासे नेता, जो संगठन के नेता रमेश बिधूड़ी, उनको सिर्फ इसलिए टिकट नहीं दिया गया कि उन्होंने दानिश अली को गाली दे दी, अपशब्द कह दिए। तो ये उन्होंने पलटवार में किया किया था, इसमें उनकी गलती नहीं थी। और बहुत सारे जो सांसद थे उस वक्त उनके पक्ष में खड़े हुए थे, उसमें निशिकांत दुबे भी साथ में थे और इसके अलावा और भी कई बहुत सारे सांसद थे जिन्होंने कि रवि किशन भी साथ में थे रमेश बिधूड़ी के। और उस समय घोषित रूप से दानिश अली के खिलाफ सारी बातें सामने आई थी। तो दानिश अली के को लेकर के उनके जो उन्होंने उनको गाली दी उसके मुद्दे को लेकर के रमेश बिधूड़ी का टिकट काटना जो है ये दिखाता है कि बीजेपी क्या हिंदुत्व से समझौता कर रही है, जो नहीं करना चाहिए, किसी भी मुद्दे पर नहीं करना चाहिए। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण विषय इसकी मैं बात करना चाहूँगा, जो मुझे लगता है कि दूसरी बहुत बड़ी गलती है, प्रज्ञा ठाकुर का टिकट काटना। आखिर प्रज्ञा ठाकुर का टिकट काटने की क्या आवश्यकता थी? प्रज्ञा ठाकुर एक ऐसा चेहरा है जिनको कि सताया गया, पीड़ित किया गया, और वो पीड़ित किया सोनिया गांधी की सरकार ने। और उन्होंने उनको जिस बयान के ऊपर उनकी आलोचना की गई थी वो बयान क्या था कि नाथूराम गोडसे देशभक्त हैं। <clears throat> देखिए, भावनाओं पर बात नहीं होनी चाहिए, तथ्यों पर बात होनी चाहिए। और तथ्य यह है कि नाथूराम गोडसे देशभक्त थे। क्यों देशभक्त थे? क्योंकि वो महात्मा गांधी थे जिन्होंने कि पहले ये कहा था कि अगर पाकिस्तान बनेगा तो मेरी छाती पर बनेगा, और बाद में देश के टुकड़े कर दिए, पाकिस्तान बनवा दिया। लेकिन नाथूराम गोडसे ये कह के गए हैं कि मेरी जो अस्थियां हैं वो तब विसर्जित कर। देशभक्त कौन हुआ फिर? तो बड़े देशभक्त तो फिर <clears throat> Nathuram Godse ही हुए ना। तो नाथूराम गोडसे को देशभक्त कहने पर प्रधानमंत्री मोदी की आलोचना की गई थी, आपकी पार्टी में इस तरह के सांसद हैं, तो उस पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि नहीं, मैं प्रज्ञा ठाकुर को कभी माफ नहीं करूंगा। तो महात्मा गांधी के आदर्शों का बोझ लेकर के ये भारतीय जनता पार्टी चलने की कोशिश कर रही है, मोदी चलने की कोशिश कर रहे हैं, पर बहुत दिन चल नहीं पाएंगे। महात्मा गांधी की जो इमेज है वो लोगों के दिलों में खंडित हो चुकी है। अब सड़कों पर जो उनकी तस्वीरें हैं, मूर्तियां लगी हुई हैं, लेकिन सड़कों पर मूर्तियां लगने से नहीं होता है। महात्मा गांधी की जो पूरी की पूरी इमेज है, जो प्रतिमा है, वो जो गांधी परिवार की ने महात्मा गांधी की प्रतिमा बनाई थी लोगों के दिलों में, उनके बारे में तरह तरह की बातें पढ़ा पढ़ा कर कि वो बापू हैं क्या क्या, वो प्रतिमा अब लोगों के दिल में खंडित हो गई है। लोग ये सवाल पूछते हैं कि जब देश का बंटवारा हो रहा था और जब एक तरफ पाकिस्तान बन रहा था जहाँ पे सारे मुसलमान थे, तो आखिर हिंदू हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र क्यों नहीं बनाया गया? वही समस्याएं जो आज से उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले खड़ी थी वो आज फिर क्यों खड़ी हो रही हैं? कल जिन्ना खड़ा हुआ था, आज ओवैसी क्यों खड़ा हो रहा है?
इसीलिए महात्मा गांधी की जो छवि है, फिर से बोल रहा हूँ एक बार, वो देश की जनता के दिलों में टूट चुकी है। वहाँ उनकी कोई प्रतिमा नहीं बची देश के लोगों के मन में। जो प्रतिमा है वो सिर्फ सड़कों पर है, वो भी एक दिन रहे, सड़कों पर नहीं रहेगी। देश बदल रहा है, देश बदलेगा, ये सौ परसेंट सच है। आज से पचास साल पहले जो हिंदुस्तान था वो आज नहीं है, और आज से पचास साल बाद जो हिंदुस्तान होगा वो आज आपको नहीं मिलेगा। तो इसीलिए हम ही हम ऐसे कहना चाहते हैं कि ये जो बड़ी बड़ी गलतियां की हैं हिंदुत्व के विषय पर, ये बीजेपी को नहीं करनी चाहिए। और इसके अलावा मित्रों, मैं आपसे अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करूंगा, और वो जो विषय है वो फ्रांस का विषय है कि फ्रांस के अंदर आखिर अगर देखें इस वक्त क्या चल रहा है। मित्रों, फ्रांस एक ऐसा देश है जो कि सबसे ज़्यादा इस्लामिक आतंकवाद का शिकार हो रहा है। इस्लामिक जिहाद की सबसे ज़्यादा मार अगर कहीं पड़ रही है इस वक्त तो फ्रांस में पड़ रही है। वहाँ पे अभी एक बहुत बड़ा दंगा हुआ था और उस दंगे के अंदर लगभग तीन चार हज़ार तो सिर्फ कारें जला दी गई थी। जो बड़े बड़े शोरूम थे उनमें ऐसे हंगामा किया गया कि शोरूम से बड़े बड़े ऊंचे टावर्स से जो है गाड़ियां फेंकी जा रही थी। जो फ्रांस के पेरिस के मेयर थे उनके घरों में गाड़ी घुसा दी गई थी। ये स्थिति वहां बनी हुई थी। कई लोग मरे थे। फ्रांस के पुलिस वालों को बहुत बहुत जख्मी हुए थे। फ्रांस के लोगों को दौड़ा दौड़ा करके वहां पे जिहादी मार रहे थे। और ये सब जब वहां पे हो रहा था तो उस समय एमैनुअल मैक्रोन के पास कोई जवाब नहीं था। एमैनुअल मैक्रोन वैसे तो कम्युनिस्ट बैकग्राउंड से आते हैं, लेकिन उन्होंने बदले हुए वक्त में अपनी विचारधारा को शायद बदल दिया है और फैसला ये लिया है कि फ्रांस जो है वो तेईस हजार घुसपैठिए जिहादियों को निकालेगा फ्रांस के अंदर से। बहुत बड़ा फैसला है और मैं इस पूरे फैसले को, पूरी समाचार को एक बार पढ़ना चाहता हूं आपके सामने, ताकि आप समझ पाएं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। तो देखिए क्या ये इशू है, एक बार जरा देख लेते हैं इसको, हल्की सी नज़र दौड़ा लेते हैं इसके ऊपर कि ये पूरा मामला कि अब सबसे पहले देखिए कि खबर लिखी किसने है। ये खबर लिखी है इमरान ताहिर ने, ठीक है। लिखा हुआ है कि यूरोपीय देश अवैध तरीके से आने वालों को रोकने के लिए सख्ती कर रहे हैं। ब्रिटेन रवांडा शरणार्थी प्रक्रिया शुरू कर चुका है। फ्रांस तो इस मामले में और सख्त हो गया है। वहां इसी महीने शरण के नाम पर अवैध रूप से रहने वाले तेईस हजार लोगों को देश से निकाला जाएगा। इनमें सीरिया, इराक, पाकिस्तान समेत कुछ एशियाई देश और अफ्रीकी देशों जैसे मोरक्को, ट्यूनीशिया, लीबिया और मिस्र समेत दस देशों के लोग शामिल हैं। सारे के सारे मुस्लिम देश हैं, यानी कि तेईस हजार मुसलमानों को निकालने जा रहा है। <clears throat> इस कार्रवाई को फ्रांस में कट्टरता बढ़ने और अगस्त में हो रहे ओलंपिक खेलों की तैयारियों के तौर पर देखा जा रहा है। बीते साल क्या हुआ था? बीते साल बीते साल फ्रांस ने अड़तीस हजार लोगों को निर्वासित किया था और ये फ्रांस में रह रहे थे। इनमें ज़्यादातर घुसपैठ करने वाले थे और घुसपैठ पर लगाम लगाने के लिए इमैनुअल मैक्रों के नेतृत्व वाली सरकार ने आव्रज, आव्रजन बिल पास किया है। मेरा यहाँ पे सवाल सरकार से ये है कि जो फ्रांस जो है, जो कि खुद को लोकतंत्र का सबसे बड़ा रहनुमा कहता है, पूरी दुनिया मानती है कि एशिया, कि यूरोप के अंदर अगर कोई फ्रांस लोकतंत्र का जन्मदाता है तो फ्रांस है। और जब फ्रांस अपने देश से घुसपैठे को निकाल सकता है तो हम अपने देश से ये रोहिंग्या को क्यों नहीं निकाल सकते हैं?
और हमारे यहाँ तो करोड़ों की संख्या में आ चुके हैं, तो इस पर कार्रवाई कब होगी, ये एक बड़ा सवाल है। जनवरी में घोषित कानून को वामपंथी विपक्ष द्वारा नस्लवादी बताया गया था, लेकिन दूर दक्षिणपंथी नेशनल आरएनआईडी संसदीय समूह की अध्यक्ष मारिन पी मारिन ली पेन ने इसे वैचारिक जीत माना था। यानी उन्होंने यह कहा कि हमारी वैचारिक जीत हो रही है, भले वो दक्षिणपंथी नहीं है एमैनुअल मैक्रोन, लेकिन वो वही कर रहे हैं जो हम चाहते हैं। तो ये बात जो है वहाँ पे फ्रांस की नेता ने कही, जो दक्षिणपंथी, घोर दक्षिणपंथी हैं। तो अब सबसे बड़ी बात यह है कि नए कानून के तहत प्रवासियों के लिए परिवार के सदस्यों को फ्रांस में लाना और मुश्किल होगा। तो अब ये सारा मामला है। और अब मैं जरा यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण विषय पर बात करना चाहता हूँ, और वो विषय क्या है मित्रों? वो ये विषय है कि जो सारे के सारे मुल्ला मौलवी हैं उनकी बड़ी हालत ख़राब चल रही है। हालत ख़राब क्यों चल रही है? हालत ख़राब उनकी इसलिए चल रही है क्योंकि जो मोहम्मद बिन सलमान है उन्होंने ये साफ-साफ कह दिया है कि सऊदी अरब के अंदर कोई भी महिला जो चाहे वो वस्त्र पहन सकती है, और इसकी वजह से जो बहुत सारे मुल्ला मौलवी हैं उनका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका है।
एक नाजायज
ये मौलाना साजिद रशीदी हैं, मुस्लिम धर्मगुरु हैं, और धर्मगुरु क्या कहें, मोमिन है, धर्मगुरु तो धर्म होता है, उसमें धर्म तो कुछ है नहीं। अब ये आरज़ू काज़मी जिन्होंने इंटरव्यू इनका लिया है, और किस तरह से ये जो है जहर उगल रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान के खिलाफ, जरा सुनिए एक बार।
और हराम काम को आप इजाजत दे रहे हैं तो वो रिफॉर्म नहीं है, वो तो आप लोगों को दीन इस्लाम से बहकाने और भटकाने का काम कर रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने जो कारनामे अंजाम किए हैं वो और दीन से हटकर है, कुरान से हटकर है, नबी की जिंदगी से हटकर है। मुझे इस बात के कहने में दो कोई दो राय नहीं है, न मैं इस बात से डरता हूँ। तो मैं बिल्कुल दो टोक ये बात कहना चाहता हूँ कि मोहम्मद सलमान, मोहम्मद बिन सलमान ने जो कारनामे अंजाम दिए हैं वो दीन से हटकर हैं। सऊदी में आज तक ना तो बुर्के पर पाबंदी हटी हटी थी, ना शराब खाने कभी खुले थे, ना सिनेमा घर खुले थे। उस आदमी की बदनसीबी को क्या कहिए जो आदमी मदीने तक में सिनेमा घर खुलवाने की इजाजत दे, उससे बड़ा बदनसीब आदमी कौन हो सकता है? ये मोहम्मद बिन सलमान मुसलमान है कि नहीं है, मुझे शक है इस बात पर। मुझे तो ये भी कहने में गुरेज नहीं होगा कि मुझे नहीं लगता कि हो सकता है कि यहूदी की औलाद हो, क्योंकि यहूदी जो है दीन इस्लाम को खत्म करने के दरपे है। यहूदी जो है दीन इस्लाम और मुसलमान को उनके अंदर बदामालियां पैदा करके, उनके अंदर खराबियां पैदा करके इस तरह की चीजें दीन इस्लाम में लाते हैं। तो मेरा मानना यह है कि कहीं ऐसा तो नहीं ये आदमी यहूदी नस्ल से हो।
मतलब सोचिए क्या स्थिति हो गई है। मोहम्मद बिन सलमान की बल्दियत पर सवाल खड़ा किया जा रहा है कि साहब इसकी बल्दियत क्या है, ये तो सीधे सीधे गाली है कि उनका बाप जो है यहूदी है। तो आप सोचिए कि हिंदुस्तान में बैठ करके ये आदमी कितना डरा हुआ है।
इसको डर इस बात से लग रहा है कहीं मोहम्मद बिन सलमान उसको उठवा ना ले, इसलिए बार बार कह रहे हैं कि भाई मैं डरता नहीं हूँ, मैं डरता नहीं हूँ। इनको डर तो है। अरे हज करने जाओगे ना, और जब हज करने जाओगे सऊदी अरब और तुम्हारा चेहरा अगर याद फिट हो गया ना उसकी आंखों में मोहम्मद बिन सलमान की, तुमको उठा लेगा। याद करो तो जाहिद हामिद जो पाकिस्तान में लाल टोपी वाला है <clears throat> वो किस तरह से हमेशा गरियाता था। सऊदी अरब में जा करके, यमन में सऊदी अरब जो मार काट मचाया हुआ था उसको लेकर के सऊदी अरब की आलोचना की थी, और इसके बाद उसको सौ कोड़े पड़े थे वहाँ पे। अब ऐसा ना हो कि कोड़े से लाल कर दे कहीं सऊदी अरब का सुल्तान। तो भैया ज़रा संभल संभल के बोला करो, तुम्हारा आका है वो, सऊदी अरब का सुल्तान है, तुम्हारा आका तो है ही है वो। खैर तो मित्रों कैसा लगा वीडियो आपको? वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, इस यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम। और एक नंबर दिया हुआ है मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस नंबर को सेव करके मिस कॉल कर देंगे तो आपको मेरे आर्टिकल्स मिलना शुरू हो जाएंगे। नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव। धन्यवाद।